हमारे साथ कभी ऐसा होता है कि खाने के लिए बेठे और मिरची का अचार खाने का मन कर रहा है तो फिर बोलते हैं कि उसको तो टाइम लगेगा बनाने में कैसे बनाएंगे मसाला भुणना पड़ेगा, सेंख ना पड़ेगा तब हम अचार डालेंगे और अचार डालके फिर यहां पर मैंने बड़ी हरी मिर्ची ली है यह देख सकते हैं आप लोग चाहें तो छोटी मिर्ची भी ले सकते हैं जो आपके घर में अब लेवल हो वह आप लोग मिर्ची ले सकते हैं सबसे पहले क्या करना है कि मिर्ची खुद होना है और फिर इसको एक कपड़े से पुँच लेना है ताकी इसमें पानी ना रहे तो चलिए हम मिर्ची को काट करते हैं तो आज हम इस सपेशल तरीके से काटने वाले हैं तो चलिए मिर्ची काट कर तयार करते हैं तो यहां पर देखिए इस तरीके से हमें मिर्ची काटना है तो यह करीब देखिए छोटा छोटा काट रहे हैं जैसे हम लोग सबजी के लिए काटते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा काटेंगी यह देखिए इस तरीके से काटना है तो थो हमारी मिर्ची कटके तैयार है, यह आप लोग देख सकते हैं. इस वाले अचार को आप लोग किसी भी मौसम में बना सकते हैं, बहुत ही टेश्टी लगता है, इस अचार में कम उयल डलता है, तो इसको सफर में भी ले जा सकते हैं, तो चलिए अब गेस की तरफ चलते हैं, तो यहाँ पर मैंने पैन रख दिया है, पैन हमारा थोड़ा सा गराम हो चुका है, गेस को हमने बिलकुल लो रखा है, हाई नहीं करना है, अब इसमें 4-5 टेबिल स्पून सरसों का तेल डालेंगे, तो आप लोग ज्यादा तर सरसों क तेल में ही अचार बनाईएगा, उससे अच्छा टेस्ट आता है, तो यहाँ पर हमारा ओयल हलका सा गराम हो चुका है, तो अब हम इसमें 1 टेबिल स्पून सरसों के दाने डालेंगे, अब इसमें 1 टेबिल स्पून सौप डालेंगे, तो सौप से अच्छा टेस्ट आता है, अचार में आप लोग जरूर डालियेगा अब इसमें एक टेबल स्पून हम डालेंगे जीरा इस समाई पर हमाइे गैस को बिलकुल लोही रखना है ताकि हमारे मसाले जले नहीं अब इसमें एक टेबल स्पून डालेंगे अजवाइन, तो आप लोग मिर्ची के अचार में जरूर डालिएगा, अच्छा फिले बार आता है मिर्ची के अचार में, तो अब इन सम शाम को करीब 2 मिनिट हम इसी तरीके से सेक लेंगे तो यहाँ पर हमने दो मिनिट सेंक लिया है अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग हींग का भी अच्छा टेस्ट आता है अचार में तो आप लोग जिरूर डालिएगा मसालों को लोग एस पर एक मिनिट और सेंक कर तैयार करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक मिनिट हो चुका है और हमारे मसाले अच्छे से सिक चुके हैं तो अब जो हमने मिर्ची काटके रखे थी वो इसमें डाल देंगे अब ओल और मसालों में अच्छे से मिर्ची को मिक्स करेंगे तो ये देखिए अभी से कितनी टेस्टी दिख रही है मिर्ची वो ये खाना के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे, तो मसाले क्या मिलाएंगे, इसमें आधी टेबिल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, तो हल्दी पाउडर से अच्छा हमारी मिर्ची में कलर आएगा, अब इसमें आधी टेबिल स्पून कस्मीरी रेट चिली पाउडर डालेंगे, मिर्ची में आ जाएगा तो इसी से मिर्ची का टेस्ट डबल हो जाता है बहुत ही टेस्टी लगती है अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है तो यहां पर हमने 2-3 मिर्ची को पका लिया है अब चलिए इसमें हम नमक डालेंगे तो आप लोग नमक पहले से मट डालिएगा एक टेबिल स्पून आमचुर पावडर डालने से हमारी मिर्ची में खटटा पनाएगा तो अचार हमारा जल्दी खराब नहीं होगा अब हमें आम चुर पाउडर को अच्छे से mix करना है और करीब इसको भी एक मिनट पका लेना है तो नमक डालके और आम चुर पाउडर डालके करीब एक मिनट चलाते हुए आप लोग जरूर पकाईए इससे अचार और मसाले अच्छे से mix हो जाएंगे तो अचार में अलग ही टेस्ट आएगा तो यहाँ पर देखिए मिर्ची और मसालों को हमने अच्छे से पका लिया है अब हमें क्या करना है गैस को बंद कर देना है और आप लोग चाहें तो अभी इसको खा सकते हैं तो हम क्या करेंगे हमें इसको अब रखना है तो हम इसको ठंडा होने देंगे फिर एक बावल में भरके रखेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा अचार ठंडा हो चुका है और इसका कलर भी चेंज हो गया है आप लोग देख सकते हैं यह देखिए ब्लकुर सॉप्ट हो चुका है खाने के लिए तैयार है तो यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है तो यह देखिए बहुत ही टेस्टी अचार बन के तैयार हुगा है आप लोग अचार को जरूर बनाए बहुत ही टेस्टी बनता है तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को सेर कीजिए थैंक यू